Welcome YouTube Family, मेरा नाम मुहित दुआ है, मैं दिल्ली की मुखरजी नगर में, Maths का Educator हूँ इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ जैसे कि आपको पता कि एक एक जाम्स का टाइम है मैं अपनी algebraic class में एक question discuss कर रहा है जिसमें हमें दे रखा था x plus 1 by x is equal to 3 हमें question है find out करना था x की power 5 plus 1 by x की power 5 सभी students को एक short trick क्या थी कि इस question को निकालने की short trick है m की power 5 minus 5 m की cube plus 5m मैंने student से पूछा कि आपको पता है कि इस question को basic concept से कैसे करते हैं तो बहुत सब्सक्राइब student ऐसे थे जिनको नहीं पता था कि इस question को basic concept से कैसे करना है मगर आपको पता है कि अगर आप मेरे channel पर आए हो तो मेरे question कराने का 3 तरीके होते हैं सबसे पहले आपको सिखाता हूँ basic concept उसके वाद सिखाता हूँ short trick और वो ही question जिस question पर मैंने short trick सीखिए है वो ही question अगर आपको exam में आ जाए उस question को आप exam में कैसे tackle करोगे वो करना सिखाता हूँ तीन तरीके से बनती है मेरी एक question की short trick तो मुझे लगता है कि आपको इस question का basic concept पतावना बहुत जोड़ी है क्योंकि आप आज नहीं तो कल short trick भूलोगे भूलोगे तो इसलिए basic concept का पका होगा तो आप short trick अपने आप बना सकते हो सिर्फ 2 second के अंतर आई ये सीखते है basic concept short trick आपके सामने है हमें question में दे रखा होता है x plus one back's की value 3 या 4 या 5 कुछ भी दे रखी होती है हमें find out करना होता है x की power 5 plus one back's की power 5 तो हम ये short trick लगाते हैं और m हम मानते हैं इसको जो हमें given है तो हम short trick लगाते हैं मगर आपको short trick तो याद है मगर basic concept नहीं पता है कि ये short trick बनने ही कैसे तो मैं इस video में discuss करने वाला हूँ कि ये short trick कि ये short trick बनने का formula क्या है ठीक है न जैसे कि आपको पता हमें निकालना x की power 5 plus one back's की power 5 उसके लिए में दो terms से हैंगी जो है x की power 2 plus one by x की power 2 आपको ये बात तो पता ही है और x की power 3 plus one by x की power 3 इस दोना terms के बारे में हम बहुत बार discuss कर चुके अपनी अलजबरा के series के अंदर ठीक है अब मैंने ऐसा क्यों कर रहा हूँ कि मुझे पता जब मैं multiply करूँगा इस दोनों को तो x की power 2 multiply x की power 3 multiply करके x की power 5 बन जाएगा अब देखो कैसे होता है ये is equal to मैं यहां लिख रहा हूँ multiply multiplication करके x की power 2 multiply x की power 3 बन गया x की power 5 plus x की power 2 multiply 1 by x की power 3 बन गया 1 by x ठीक है कोई दिक्कत नहीं है भी से प्लस का sign है हमने इसको multiply करा 1 by x की x square multiply x की cube तो बना x प्लस हमने multiply किया 1 by x square multiply 1 by x की cube तो आ गया 1 by x की power 5 ठीक है ना अब राइट हैंड साइट पर हमें एक बात पर लगी x की power 5 जो हमें निकालना है वो तो आ गया प्लस यहां पर 1 by x की power 5 भी आ गया प्लस उसके साथ में x plus 1 by x आ रहा है आपको एक बात पता है हमें जो find out करना है वहां तक हम दीर दीर पोच रहे हैं ठीक है left hand side पर हमें क्या है दे रखा x square plus 1 by x square multiply x की cube plus 1 by x की cube multiply यहां पर था यह multiply में था यहां पर था यहां पर था यहां पर प्लस में यहां किया कि माइनस हो जाएगा minus क्या होगा x plus 1 by x आपको एक बात पता है यहां पर अब यहां find out करना है जो हमें x की power 5 plus 1 by x की power 5 हमारे यहां पर आंसर आ गया यह पूरा इसका आंसर है और अगर आप सोच रहे हो कि sir एक बात बताओ यहां दे रखा है m की power 5 minus 3 m की cube plus 5 m यहां तो मुझे कुछ m की value दिखी नहीं दी आपको एक बात पता है अगर आप मेरी algebra के series follow कर रहे हो तो आपको एक बात पता है मैं यहां पर क्या मानता हूँ x plus 1 by x को मैं मेशे मानता हूँ m ठीक है और आपको यह भी पता कि m अगर यह x plus 1 by x अगर m है तो x square plus 1 by x square की value कैसे निकलेगी आपको एक short trick पता है इसके लिए यह क्या है m square minus 2 मैं इस वीडियो के अंदर आपको यह नहीं बताँगा कि m square minus 2 कैसे आया क्योंकि मैं इसके लिए एक वीडियो कवर गर शुका हूँ मेरे ख्याल से algebra series की वो 6 number या 7 number वीडियो होगी है वहाँ जाके दिसकते हो मैं i button पर playlist डाल दूँगा अब आप कैसे निकाल सकते हो x square plus 1 x square की value क्या आती है m square minus 2 और इस तरीके से आपको पता है x cube plus 1 x cube की formula क्या होता है short trick क्या होती है mk cube minus 3m और 7 में ही आपको यहाँ पे minus अभी आपने देखा है mk equal है अब पूरा question m में convert हो गया आपको देखा अब यह आ जाएगा वो रटने की जुरत बिल्कुल भी नहीं है is equal to यहाँ दे रखा है हमें x की power 5 plus 1 by x की power 5 मैं यहाँ सब कुछ रब कर देता हूँ कि हमें जुरत नहीं है इसकी short trick लिखी है उसके equal लेके आना है तो वो equal हम लेके आ जाएंगे अब देखो कैसे आता है इस सरीके से देखो हमारे सामने एक दो चीजे हैं यहाँ पर दो terms है माइनस में m है तो दो terms को multiply करेंगे m की power 2 multiply m की power 3 आगे m की power 5 इसको हम से multiply करेंगे तो minus 3m cube ठीक है और इसको जब multiply करेंगे तो आएगा minus 2m cube और इसको multiply करेंगे इस पर आएगा plus 6m minus m ठीक है ना अब देखो यहाँ पर m cube का m cube निकल गया m की power 5 का m की power 5 निकल गया minus 3m की cube minus 2m की cube यह plus करेंगे तो इसको आएगा minus 5m की cube यह भी आगया प्लस 6M, माइनस M आए गया, प्लस 5M, तो रटने की जुरूद बिल्कुल भी नहीं है, आपको बेसिक कंसेट पता है कि हमने क्या किया, जब X की पावर 5 प्लस 1 बैक्स की पावर 5 में फाइन आउट करनी थी, तो मैं दो टरम्स को मल्टिप्ला कर लिया, कौन सी दो टरम्स थी X की पावर 2 प्लस 1 बैक्स की पावर 2, मल्टिप्लाए X की पावर 3 प्लस 1 बैक्स की पावर 3, जब हमने मल्टिप्लाए किया दोनों को, तो हमारा ये निकल गया, बेसिक कंसेट से, रटने की कोई जुरूद नहीं है आपको पूरा कंसेट उता दिया, अब ये भी कह सकते अगर आपको निकालना हो x की power 5 plus 1 by x की power 5 आपको short trick पता है ऐसे को निकालने न x square plus 1 by x square direct multiply x की q plus 1 by x की q और साथ में minus x plus 1 by x और आपको पता है अगर आप इसको m मान रहे हो तो यह निकलेगा m cube minus 3m और यह निकलेगा m square minus 2 तो इस तरीके से multiply करते हैं तो यह short trick बनती है मगर आपको अगर यह basic concept पता होगा तो यह short trick आप exam में apply कर सकते हो अगर आप भूल गए कि यहाँ पर power 4 थी यहाँ power 2 थी तो आप इस तरीके से जाके सिर्फ 2 second या फिर 5 second जादा लगेगे तो आप मगर आप question exam में गलत बिल्कुल भी नहीं करोगे अगर आपको यह basic concept पता होगा तो Thank you so much for watching अब मुझे छोटा साब का एक favor चाहिए अगर आपको यह video अच्छी लगी और समझ भी आई तो आप इस video को उन student के जरूर शेयर कर देना जो student education afford नहीं कर सकते ताकि एक भी student ऐसा ना रह जाए जो पैसे की विज़े से पढ़ नहीं पा रहा Thank you so much